हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास इलेवेंथ Chemistry में चैप्टर सेकेंड चल रहा बच्चों, जिसमें आज एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन करने वाले हैं, हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता का सिद्धांत, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमेशा पूछा जाता है और आप लोग आज इसे तैयार कर लें, क्लियर आपको समझ में आएगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। आप लोगों ने इसके पहले पढ़ा था कि आइंस्टीन साहब ने यह बताया कि प्रकाश की द्वैती प्रकृति होती है। प्रकाश की द्वैती प्रकृति का मतलब प्रकाश कण के रूप में भी होता है और तरंग के रूप में होता है। जैसे प्रकाश कहीं से निकल रहा होता है, स्रोत होता है, किसी ना किसी स्रोत से तो निकल कर आता है। जैसे मान लीजिए सूर्य से प्रकाश किरणें निकल कर आती है, तो वो तरंग के रूप में भी होती है बच्चों, ये तरंग के रूप में। और ये जो तरंग है वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है, इसलिए तरंग की एक दूसरी अवस्था है जो कण अवस्था कहलाती है। अब इसको किस रूप में हम मानेंगे? जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा, नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, कि प्रकाश छोटे-छोटे बंडलों के रूप में पाया जाता है जिसे हम फोटान कहते हैं, और ये बंडल छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है। देखिए जैसे मैं कहता हूं ये छोटे-छोटे कण हैं और ये कण मिलकर के तरंग का निर्माण करते हैं, एक दूसरे को एनर्जी देते हैं, आगे ये तरंग बढ़ता जाता है। तो भैया कहीं ना कहीं प्रकाश में कण और तरंग की प्रकृति पाई जाती है। ये किसने बताया? आइंस्टीन साहब ने बताया। इसके बाद डी ब्रॉगली साहब आए, उनका कहना यह था कि जिस प्रकार से प्रकाश में, है ना, या विद्युत चुंबकीय तरंगों में द्वैती प्रकृति पाई जाती है, वैसे ही द्रव्य में यानी पदार्थ में, पदार्थ के जितने भी सूक्ष्म कण होंगे उसमें भी द्वैती प्रकृति है, मतलब वो कण की भांति है और तरंग की भांति है। मतलब किसी भी परमाणु में जो आपका सूक्ष्मतम कण है, जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन है, इनमें भी द्वैती प्रकृति पाई जाती है, अर्थात कण के रूप में तो है ही, साथ में ये तरंग के रूप में है। मतलब तरंग के रूप में है। तब भाई साहब हाइजेनबर्ग ने सोचा कि यदि मान लीजिए पदार्थ का सूक्ष्म कण, जैसे इलेक्ट्रॉन की ही बात करता हूं, यदि इनमें तरंग प्रकृति है तो ये भाई तरंग प्रकृति है, इसका मतलब ये अनियमित रूप से गति करते रहेंगे। भाई किसी भी परमाणु में यदि कोई तरंग है, अब जैसे हमने कहा कि इलेक्ट्रॉन कहां पाया जाता है, ये आपका नाभिक है, है ना, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार पथ में पाया जाता है। अब वो जो इलेक्ट्रॉन है वो अनियमित रूप से घूमते रहते हैं, अनियमित रूप से घूमते रहते हैं मतलब गति करते रहते हैं। जैसे ये इस प्रकार से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होंगे, इस प्रकार से तरंग के रूप में गति करते रहेंगे होंगे, अपने आप अनियमित रूप से घूमते होंगे। ये तो हम शो कर देते हैं कि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे वास्तविकता वो नहीं है, इलेक्ट्रॉन कुछ इस प्रकार से होता है, है ना, तभी ना इसको इस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये तरंग के रूप में चलती रहती है। अच्छा, जब ये तरंग के रूप में चलती रहती है तो वास्तविकता तो ये है कि जब वो हमेशा घूमती रहती है तो उसका लोकेशन बताना बड़ा कठिन है।
वास्तविक स्थिति भी बताना कठिन है। क्यों? क्योंकि जब कोई कण है, जैसे इलेक्ट्रॉन है, उसमें कण प्रकृति और तरंग प्रकृति दोनों पाई गई, तो वो जो तरंग के रूप में है तो वो हमेशा क्या होगा, आगे बढ़ता जाएगा। तरंग का तो एक रूप ही है, जैसे प्रकाश जो है बच्चों स्रोत से निकल करके आगे की ओर बढ़ता है, ऐसे ही मान लीजिए किसी पदार्थ की बात करता हूं, किसी द्रव्य में जो इलेक्ट्रॉन है यदि वो तरंग के रूप में चलता है तो एक निश्चित गति से आगे की ओर बढ़ रहा होगा। इन चीजों का उन्होंने बहुत बारीकी से अध्ययन किया। किसी परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, ये भी सूक्ष्मतम कण है, तो इनमें कण की प्रकृति पाई जाती है, साथ में तरंग प्रकृति भी पाई जाती है। तो यदि ये तरंग प्रकृति पाई जाती है तो कहीं ना कहीं वो निश्चित दिशा में अपने आप मतलब घूमते रहते होंगे, गति करते रहेंगे। तब उन्होंने कहा कि यदि कोई कण जैसे इलेक्ट्रॉन ही तरंग के रूप में गति करता है तो फिर उसकी स्थिति हम नहीं बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि उसमें संवेग होगा। तब उन्होंने कहा यदि हम उसकी स्थिति बताएंगे तो संवेग नहीं बता पाएंगे, क्योंकि भाई यदि वो गति करेगा तो स्थिति उसकी हम बता ही नहीं सकते हैं। हम स्थिति जब तक बताएंगे तब तक वो गति कर जाएगा, या कि हम भाई साहब स्थिति बता पा रहे हैं तो मतलब हम संवेग का निर्धारण नहीं कर पा रहे हैं। तब भाई साहब ये चीज हाइजेनबर्ग ने बताया कि किसी भी सूक्ष्मतम कण की स्थिति और संवेग एक साथ हम सही सही निर्धारण नहीं कर सकते। समझ में आया कि भाई साहब उन्होंने ये बताया कि किसी, किसी भी कण की स्थिति, जैसे मैं बात करता हूं कि यहां पर x उसकी स्थिति है तो डेल x का मतलब हो गया अनिश्चितता। और बच्चों उन्होंने संबंध ये बताया कि आपका ये हो गया स्थिति में अनिश्चितता और भाई डेल पी इसमें अनिश्चितता, हमेशा इसका जो मान है बच्चों या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा एच अपान फोर पाई के। हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता का मतलब यही है, अनिश्चितता का तात्पर्य यह हुआ, अनिश्चितता का तात्पर्य यह हुआ कि भाई किसी भी सूक्ष्म कण की स्थिति वह संवेग का एक साथ सही सही निर्धारण नहीं कर सकते, उसकी वैल्यू में अनिश्चितता होगी, उसके मान में अनिश्चितता होगी। क्योंकि बताया गया ना कि जो एकदम सूक्ष्मतम कण इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, वो तरंग के रूप में कंपन कर रहा है, तो यदि कंपन कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ता जाएगा। भाई यही तो प्रकृति होती है ना, यदि कंपन करा तो आगे बढ़ता जाएगा। अब जब आगे बढ़ता जाएगा तो उसकी स्थिति कैसे पता कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। हम उसका यदि संवेग निकाल रहे हैं तो उसकी स्थिति में अनिश्चितता रहेगी कि स्थिति कहां पे है, या कि मान लीजिए उसकी स्थिति को पता कर पा रहे हैं तो फिर हम संवेग नहीं निकाल पाएंगे, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होता है। तो उन्होंने ये बताया कि गणितीय रूप में यदि हम व्यक्त करें कि जो हमारा स्थिति की अनिश्चितता है कि कितना अनिश्चितता हो सकता है और संवेग की अनिश्चितता है, इन दोनों का जो मल्टीपल है हमेशा एच अपान फोर पाई के फोर पाई से बड़ा होता है या कि बराबर होता है। अब जैसे बच्चों ये डेल एक्स हो गया, इनटू में रहने दो, यहाँ पर संवेग का होता है द्रव्यमान गुणे वेग, तो द्रव्यमान हो गया और डेल पी हो गया, ठीक है, ये चीज हो गया एच अपान फोर पाई, ठीक है, एच अपान फोर पाई हो गया, ठीक है, ये चीज हो गया। ये है हमारे हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता का सिद्धांत, ज्यादा कुछ है नहीं। यहां पर देख सकते हैं आप लोग कि जो डेल एक्स है वो स्थिति में अनिश्चितता है कि भाई किसी भी कण की अनिश्चितता हो सकती है। डेल पी जो है संवेग में अनिश्चितता है, एम द्रव्यमान का कण है, एच वेग, एच प्लांक नियतांक और आपका भी वेग है। अब इनको मैं यदि आपसे कह दूं कि एक नियत वैल्यू है, इसकी एक फिक्स वैल्यू है बच्चों, ठीक है, इसकी एक फिक्स वैल्यू है। तब यदि मैं आपसे कह दूं ये एक दूसरे यदि इधर जाएगा, यानी डेल एक्स का पक्षांतर करेंगे, यदि हम बात करते हैं कि डेल एक्स का पक्षांतर कर दें बच्चों, यहाँ पे यदि हम डेल एक्स का पक्षांतर कर दें तो डेल पी समानुपाती हो जाएगा एक बटे डेल एक्स के, एक दूसरे के व्युत्क्रम है, या कि डेल एक्स समानुपाती हो जाएगा एक बटा डेल पी के, यानी एक दूसरे के व्युत्क्रम है, है ना, एक साथ दोनों का निर्धारण नहीं कर सकते। अब एक दूसरे के व्युत्क्रम से एक निष्कर्ष निकलेगा कि यदि हम बात करें कि डेल एक्स स्थित का सही मान यदि निकले तो कहीं ना कहीं संवेग जो है बिल्कुल सूक्ष्म होना चाहिए, बहुत कम होना चाहिए। या कि मान लीजिए संवेग का हम मान निकालें तो स्थिति में अनिश्चितता बहुत कम होना चाहिए, तभी तो निकल पाएगा। ये चीज है बच्चों, ठीक है। तो एक दूसरे के व्युत्क्रम होता है, इससे निष्कर्ष निकालेंगे। देखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग इतना लिखेंगे, साथ में स्क्रीनशॉट लेकर इतना लिख लेंगे, ठीक है। एक दूसरे के क्या होते हैं बच्चों, व्युत्क्रम होते हैं। अब यहां से इसका एक निष्कर्ष या स्पष्ट निष्कर्ष निकलता है कि यदि डेल एक्स का मान अत्यंत कम हो जाए, बहुत सूक्ष्म हो, मतलब जो स्थिति की अनिश्चितता है बहुत कम है। यदि मान लीजिए इसका अर्थ यह हुआ कि इलेक्ट्रॉन के समान सूक्ष्म कण की यदि स्थिति ठीक ठीक पता कर ली जाए, भाई डेल एक्स का मान अत्यंत कम हो मतलब अनिश्चितता कम हो, तो स्थिति ठीक ठीक पता कर लेंगे, तो संवेग में अनिश्चितता का मान बढ़ जाएगा। सिंपल है, ठीक है। एक दूसरे के व्युत्क्रम का मतलब यही है कि इसमें यदि अनिश्चितता कम हो जाए, डेल एक्स का मतलब होता है संवेग में अनिश्चितता, तो इसका मान कम होगा, मतलब इसकी स्थिति में अनिश्चितता कम हो जाएगी। डेल एक्स में कमी मतलब इसके स्थिति की अनिश्चितता में कमी, यदि स्थिति की अनिश्चितता में कमी आ जाएगी तो संवेग का मान बढ़ जाएगा। सिंपल है बच्चों, ये चीज आप नोट कर लेना। किसका अर्थ यह हुआ कि यदि इलेक्ट्रॉन समान सूक्ष्म कण की स्थिति ठीक ठीक पता कर ली जाए, मतलब डेल एक्स का मान कम होगा तो स्थिति सही ढंग से पता करेंगे, अनिश्चितता कम होगी तो संवेग की अनिश्चितता बढ़ जाएगा, क्योंकि भाई एक दूसरे के व्युत्क्रम है, गुणनफल में एक स्थिरांक होता है, भाई दोनों का गुणा करेंगे तो एक स्थिर वैल्यू आता है, लेकिन एक का मान कम होगा तो एक का मान तो अधिक होगा, ये चीज तो क्लियर है। चलो यदि डेल पी का मान अत्यंत कम हो, मतलब संवेग की अनिश्चितता बहुत कम हो, यानी फिक्स वैल्यू आ रही हो, तो यदि संवेग का मान सही से निर्धारित कर ली जाए तो फिर भाई इसमें अनिश्चितता कम होने पर डेल एक्स का मान तो बढ़ जाएगा। सिंपल है, एक दूसरे के व्युत्क्रम है। और यदि डेल एक्स का मान शून्य हो जाए बच्चों, यहाँ पे डेल एक्स का मान शून्य हो जाए तो किसी चीज में यदि हम शून्य का भाग देंगे तो वो अनंत कर देता है, मतलब संवेग अनंत हो जाएगा। समझ में आया कुछ कि भाई साहब यदि अवस्थाओं में यदि हम बात करें कि यदि अनिश्चितता बिल्कुल शून्य हो जाए, यानी फिक्स वैल्यू आ जाए, अनिश्चितता बिल्कुल शून्य हो जाए, फिक्स वैल्यू आ जाए, तो फिर ये क्लियर हो जाता बच्चों कि डेल पी का मान अनंत हो जाता है। तो ये मैंने स्पष्टीकरण भी आपको बता दिया। बाकी यदि दो नंबर में पूछा जाता है अनिश्चितता का सिद्धांत, तो स्क्रीनशॉट ले लेना, जितना मैंने समझाया है उतना आपको एक पेज के अंदर लिख देना है ये सारा चीज, बस इतने में आपको दो अंक या तीन अंक मिल जाएंगे। और यदि आपको इसका नोट्स चाहिए इलेवेंथ क्लास का या ट्वेल्थ क्लास का, तो आप लोग कंटेक्ट नंबर लिख लो nine six eight five, nine six eight five two nine nine one four nine. ये मेरा पर्सनल नंबर है बच्चों, इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, सारा डिटेल्स लेकर के नोट्स आप ले सकते हो। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।